भाजपा yogiadityanath को नरेंद्र मोदी के बाद में सबसे बड़ा नेता बताती है। ऑफिशियली नहीं, लेकिन अनऑफिशियली जरूर है, और इसीलिए हर प्रदेश में हर रैली के अंदर उनको घुमाया जाता है। लेकिन भाजपा के उस सबसे बड़े नेता की जो मोदी के बाद में आते हैं, उन सबसे बड़े नेता की yogiadityanath की सामने बैठे थे yogiadityanath, देखते रहे yogiadityanath सामने बैठ करके, बोल तक नहीं पाए। चेहरे के हाव भाव ऐसे थे कि बदल तक नहीं पाए चेहरे के हाव भाव को। और किस तरह से अखिलेश यादव ने खड़े खड़े, गुस्से से नहीं, अहंकार में नहीं, तरेर करके आंखें तरेर करके लाल आंखें करके नहीं, सिंपल से तरीके से और एक भरे हुए दिल के साथ में अखिलेश यादव ने अपनी बात कही। और जो पूरा सदन वहां पर बैठा था और वो वीडियो जब आप लोग सुन रहे हैं तो हर कोई उसको देख करके सुन करके यही कह रहा है, yogiadityanath जी आपने वाकई ठीक नहीं किया। और उस yogiadityanath ने जो कुछ कहा था उसके ऊपर अखिलेश यादव ने जो कुछ अब कहा है, लोग कह रहे हैं कि अगर अखिलेश भी, अखिलेश भी अगर योगी की भाषा में जवाब दे देते तो फिर इस बात का कोई वजन नहीं रहता। क्या हुआ ऐसा? दरअसल मैंने आपको दो दिन पहले एक वीडियो दिखाई थी कि किस तरह से सदन के अंदर yogiadityanath जब बोल रहे थे तो बोलते बोलते तुम तू तड़ाक पर आए और उसके बाद बाप बाप पर चले गए। और उसी बात का जवाब बाप बाप पर जो वो चले गए थे, मुलायम सिंह यादव का लेकर के उन्होंने कहा कि तुम अपने बाप का सम्मान नहीं कर पाए, यह सदन के अंदर, अंदर जो है उन्होंने कहा। उस बात का जवाब अखिलेश यादव ने दिया। अखिलेश यादव ने क्या कहा सुनिए जरा। समाजवादी पार्टी ने भी वीडियो शेयर करते हुए लिखा है, किसी के पिता के बारे में कोई बोलेगा तो स्वाभाविक है कि दूसरा भी आपके पिता के बारे में बोलेगा। आपने बहुत सारी रीति रिवाज नहीं मानी है, वो ठीक नहीं लगेगा कि मैं कुछ कहूं, क्योंकि ऐसी शिक्षा मुझे नेताजी ने नहीं दी है। दरअसल जो नेता होते हैं, कोई भी पार्टी के नेता हो, चाहे अखिलेश यादव हो, yogiadityanath हो, राहुल गांधी हो और तमाम ज-, सारे नेता, नेताओं के अंदर एक खूबी होती है कि वो बात कह भी देते हैं और फिर कहते हैं मैं ये बात नहीं कहूंगा। लेकिन अखिलेश ने ऐसा नहीं किया। आज ईमानदारी से इस बात को स्वीकार करना चाहिए और कहना चाहिए कि अखिलेश ने ऐसा वो नेता टाइप वाला काम नहीं किया कि बात कह दिया और फिर उसके बाद में कहा कि नहीं मैं ऐसे नहीं, नहीं कहूंगा। अखिलेश ने उस बात को दोहराया तक नहीं, वरना अखिलेश भी कह सकते थे कि yogiadityanath जी आप भी अपने बाप के अंतिम संस्कार में नहीं गए या पिता के अंतिम संस्कार में नहीं गए, इस तरह की बात कह सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं कहा। एक बार जरा आप सुनिए और फिर मैं आपको एक एक करके इन शब्दों के मायने आपको बताऊंगा। एक बार जरा सुनिए आप किस तरह से सामने बैठ करके yogiadityanath देखते रहे और अखिलेश यादव वहां पर खड़े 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 शांति के साथ में अपनी बात को कह गए और लोग तालियां बजाते रहे।
परंपराओं पे ही बात होगी तो हो सकता है आपने भी बहुत सी रीति रिवाज नहीं मानी, वो ठीक नहीं लगेगा मैं कहूं, क्योंकि ऐसी शिक्षा मुझे नेताजी ने नहीं दी।
और मैं मिलिट्री स्कूल में पढ़ा हूँ, मिलिट्री स्कूल में। ना, लेकिन अब फिर भी अध्यक्ष महोदय, फिर भी वो उनका मन नहीं मान रहा है।
कोई आवश्यक है क्या बोलना? कोई आवश्यक, बहुत बहुत बोलना आवश्यक हो तो बोलिए।
इसलिए बहुत अध्यक्ष महोदय, ये जो बजट है, ये केवल मैंने जो तस्वीर दिखाई थी एमओयू हवा हवा में है।
राजनीति के अंदर जिस तरह से शिष्टाचार लगातार गिर रहा है, लगातार नैतिकता का जो पतन हो रहा है, उसमें अखिलेश यादव का आज का ये जो भाषण का जो क्लिप है, ये वाकई सराहनीय है। कम से कम उन्होंने yogiadityanath के पिता को लेकर के कुछ नहीं कहा, ये एक बहुत अच्छी बात है, इसका स्वागत किया जाना चाहिए। और कम से कम हम ये भी माने कि yogiadityanath या भाजपा का कोई और नेता किसी के माता-पिता के बारे में, और खास करके जब स्वर्गवासी हो चुके हैं तब उनके बारे में इस तरह से ना कहें कि तुम्हारे बाप का तुम सम्मान नहीं कर पाए। yogiadityanath ने जो कुछ कहा, निश्चित तौर पर वो सदन के अंदर किसी भी सामान्य सदस्य को भी नहीं कहना चाहिए, वो तो प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और बतौर मुख्यमंत्री जो है उन्होंने वो जो बात कही उस बात को लेकर के सब जगह छीछालेदर हुई थी। लेकिन आज कम से कम उस बात को पलटने का काम किया अखिलेश यादव ने। अब मैं देखिए अखिलेश यादव ने किस तरह से अपने एजेंडे पर yogiadityanath को यहां पर घेर रहे हैं। दो बड़ी बातें उन्होंने रखी हैं। एक तो जातीय जनगणना वाला जो उनका मुद्दा है उसको दोबारा से घेर करके लेकर के आए हैं, और रामचरितमानस को लेकर के जो yogiadityanath ने जवाब दिया उसका भी काउंटर किया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और दूसरा इकोनॉमी के ऊपर घेर रहे हैं, क्योंकि अब yogiadityanath जो है वो जीआईएस के नाम पर कह रहे थे कि हमने प्रदेश के अंदर जितना बजट नहीं उससे ज्यादा का इन्वेस्टमेंट ले आए हैं। अब इसके ऊपर yogiadityanath ने क्या कहा सुनिए जरा। ये अखिलेश यादव का ट्वीट आप देखिए, उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार जवाब दे कि बेरोजगारी का रिकॉर्ड बनाने वाले एक ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए 34% की ग्रोथ रेट कहां से लाएंगे? क्या उत्तर प्रदेश के वित्त व अन्य विभाग फेल हो गए हैं जो उत्तर प्रदेश सरकार ने एक अमेरिकी कंपनी को सलाह के नाम पर बड़े झूठ का ताना-बाना बुनने का ठेका दे दिया है? तो कुल मिलाकर के yogiadityanath ये कह रहे हैं कि जब 34% की जब ग्रोथ रेट चाहिए एक ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाने के लिए, वो है नहीं, तो आप किसी कंपनी को उठा करके ले आए और उसको कह रहे हैं कि देखिए बताइए लोगों को कि ये होने वाला है। जब तक आपकी 34% की ग्रोथ रेट नहीं होगी कैसे आप एक ट्रिलियन की इकोनॉमी बना देंगे? और उसके बाद में रामचरितमानस को लेकर के, जातीय जनगणना को लेकर के क्या कुछ कहा वो सुनिए। आईपी सिंह ने अखिलेश यादव की बात को ट्वीट करते हुए लिखा है, हमारा कहना है कि सरकार जातीय जनगणना करवाए। मैंने नेता सदन, सदन से कभी रामचरितमानस पर सवाल नहीं पूछा, मैंने सिर्फ पूछा था कि नेता सदन ये बताएं कि शूद्र क्या है। यही शूद्र अगर आपके ढाल न बने होते तो आप कभी सत्ता में नहीं आ पाते। कहां का सिद्धांत है कि आप किसी के घर जाओगे तो घर को गंगा जल से झुलवा दिया जाए।
जिस तरह से yogiadityanath पर आरोप लगते हैं कि वो जब सदन में, जब वो मुख्यमंत्री निवास में आए, तब उससे पहले जब अखिलेश यादव वहां पर थे तो उसको गंगा जल से सफाई करवाई गई। ये इस तरह के आरोप जो है समाजवादी पार्टी लगातार लगाती रही। वो कह रहे हैं कि हम जातीय जनगणना चाहते हैं, और जातीय जनगणना को लेकर के अखिलेश यादव ने ऐसा घेरा कि ओम प्रकाश राजभर से कहा, ओम प्रकाश राजभर जो बीजेपी के साथ में थे लेकिन चुनाव से पहले अखिलेश के साथ में आ गए, अब दोबारा से बीजेपी की तरफ जो है पिंग बढ़ा रहे हैं और वहां पर जो है अब जाने की बारी हो रही है। अखिलेश यादव ने राजभर को घेर लिया और राजभर को घेर करके कहा कि आप बताइए, आप जातीय जनगणना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, जातीय जनगणना के पक्ष में है या नहीं है। ओम प्रकाश राजभर ने कहा हूं, सौ प्रतिशत हूं, डंके की चोट पर हूं जातीय जनगणना के साथ। तो जातीय जनगणना, और दूसरा सुनिए आप जातीय जनगणना को लेकर के, जातीय जनगणना को लेकर के खुद उत्तर प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य वो कह चुके हैं कि हां हम भी जातीय जनगणना के पक्ष में हैं। तो जातीय जनगणना एक ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर के, जिसको लेकर के बीजेपी की जो सरकार है उसके एक तरह से गले के अंदर हड्डी अटक गई, ना वो निगल पा रही है ना वो उगल पा रही है। जातीय जनगणना कराएगी तो फंस गई, अब नहीं करा रही है तो फंस गई। अब 2024 के लिए जातीय जनगणना को अखिलेश यादव एक बड़ा मुद्दा बना रहे हैं। आगे देखिए आप अखिलेश यादव ने क्या कहा है, नेता सदन बताएं कि कोई जन्म से शूद्र पैदा नहीं होता है, हम रामचरितमानस के खिलाफ नहीं है। ताड़न शब्द, ताड़न का अर्थ हम भी बता सकते थे, इसलिए हम जातीय जनगणना की मांग करते हैं। मैं प्रदेश को आगे ले जाना चाहता था, इसीलिए लैपटॉप बांटे। तो अखिलेश अपनी बात कह रहे हैं। और आगे आप देखिए, योगी जी बहुत सी चीजें, बहुत सी रीति रिवाज को आपने भी नहीं माना, वही पहले वाली बात को दोहरा रहे हैं। अगर आपने, आप हमारे पिताजी को कुछ कहेंगे तो मैं आपके पिताजी के लिए बहुत कुछ कह सकता हूं, लेकिन मैं नहीं कहूंगा क्योंकि श्रद्धेय, श्रद्धेय नेताजी ने ये संस्कार हमको नहीं सिखाए हैं। तो ये बात जो है उन्होंने कही कि मैं मिलिट्री स्कूल में पढ़ा हूं, मैं ऐसी बात नहीं कह सकता हूं। तो बहरहाल जिस तरह से, जिस तरीके से अखिलेश यादव ने उन्होंने जवाब दिया है yogiadityanath को, शायद बीजेपी को भी इस बात का अंदाजा नहीं होगा और इसीलिए मुख्यमंत्री yogiadityanath भी केवल उनको देखते भर रह गए। बहरहाल आप क्या मानते हैं जिस तरह से जवाब दिया है yogiadityanath को अखिलेश यादव की तरफ से, क्या वाकई ऐसे जवाब की उम्मीद आप भी कर रहे थे? और क्या वाकई जरूरी नहीं है कि राजनीति के अंदर दोबारा से शिष्टाचार को लाया जाए जिस तरह से लगातार पतन हो रहा है? आप क्या सोचते समझते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटे उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।